नमस्कार दोस्तों, मनोज साइबर कैफ़े पानीपत के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हरियाणा में one time registration का जो पोर्टल है, पिछले एक साल से ये चला हुआ है, यानी कि पिछले एक जनवरी 2021 से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था। One time registration Haryana staff selection की तरफ से फॉर्म भरवाया जा रहा है। सभी को इसके बारे में पता है, अगर नहीं है तो मोटा मोटा मैं बता दूं, अगर यदि आप हरियाणा में ग्रुप सी और डी की कोई भी वैकेंसी सरकारी नौकरी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ये फार्म के लिए जो है रजिस्ट्रेशन करवाना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा कोई भी वैकेंसी निकलेगी तो आप उसके लिए जो फार्म भरने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, नौकरी तो लग ही नहीं पाएंगे, फार्म ही नहीं भर पाएंगे। तो सभी साथी जो भी दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएशन पास है, सभी को ये रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है। और यदि आपने कोई क्वालिफिकेशन जैसे दसवीं के बाद बारहवीं का आपका रिजल्ट नहीं आया है या बारहवीं के बाद आप आपकी जो है ग्रेजुएशन कर रहे हैं और उसका रिजल्ट नहीं आया तो आप उसको अपेयरिंग में डाल के अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जब आपका रिजल्ट आएगा उसको बाद में आप अपडेट करवा सकते हैं और किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप जो है कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव ये था कि अभी हरियाणा में यदि आपने CET का one time registration का फार्म अपना भरवा रखा है तो कैसे कंफर्म करेंगे आपने वो फॉर्म भर रखा है। तो सबसे पहले ज़रूरी है आपको मोबाइल नंबर पता होना चाहिए, आप जो फॉर्म भरने में यूज़ करते हैं, जो आपका फॉर्म आप भरते हैं कोई भी, उसमें आप कौन सा मोबाइल नंबर यूज़ करते हैं, ठीक है, वो आपको कंफर्म होना चाहिए। उसके थ्रू आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने का प्रोसेस मैं आपको बता दे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। ये प्रोफाइल मेरे पास एक लॉगिन प्रोफाइल है। इसमें जब आप लॉगिन करेंगे अपनी प्रोफाइल में भी आप लॉगिन करेंगे, इसी तरह का इंटरफेस मतलब स्क्रीन आपके सामने जो है खुलेगी। उसमें आपके सामने जो है ऑप्शन आएगा। एक तो ये सारे के सारे ऑप्शन आपके आपको फिल मिलेंगे, किसी में भी आपको अलग से ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसमें आप कोई चेंज नहीं कर पाएंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका रेजिडेंट डिटेल, आपका नाम, पिता का नाम, सभी जानकारी आपको होम पेज पे ही दिखाई देंगी। दूसरी बात, आपका यहाँ पे मेक your payment के ऑप्शन की जगह पे यहाँ पे आपको प्रोफाइल की डिटेल दिखेगी, आपकी प्रोफाइल, आपका प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा। यदि आपकी सभी डिटेल यहाँ पे आप क्लिक करके देख लें और आपके पास कोई भी उसमें ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपका फॉर्म नहीं भरा गया है, ये आप चीज़ को ध्यान ध्यान रखें। और आपने कोई दूसरा मोबाइल नंबर यूज़ किया है तो एक बार अपना जो है सभी को यूज़ करके देख लें। अब मैं आपको बता देता हूँ लॉगिन का प्रोसेस क्या है। इसके लिए आपको क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, one time registration haryana। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, पूरी जानकारी आप वहां से पढ़ सकते हैं, हिंदी में मैंने वो जानकारी दी है, ठीक है। One time registration की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद सबसे पहले आपके पास ये ऑप्शन अपने आप खुल जाएगा। यहाँ पे आपको जो है मोबाइल नंबर डालना, आपका जो मोबाइल नंबर आप फ़ोन फॉर्म भरने में यूज़ करते हैं। जब फिर उस मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको ये कैप्चा कोड यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के तुरंत बाद आपके पास एक ओटीपी आएगा।
वो ओटीपी आपको डालना है और लॉगिन करना है। और उसी तरीके से आप जो मैंने आपको वीडियो में पहले बताया कि आप कैसे चेक करेंगे, वो साइड में आपकी प्रोफाइल और पेमेंट का जो ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करके चेक कर लेंगे और वैसे भी आपका नाम वगैरह पूरा शो हो जाएगा कि आपने फॉर्म भर रखा है कि नहीं। इसी तरह की सभी जानकारी के लिए आप जो है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।